Hello friends, hello my dear students. आज हमारा टॉपिक पास्ट Indefinite है और आपसे कहना चाहूँगा इस वीडियो यदि आपको ये अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और इस चैनल के लिए सब्सक्राइब करें। पास्ट Indefinite पहचान इस प्रकार के हिंदी वाक्यों के लास्ट में या, ये, ये, ए, ई या फिर ता, था, ते, थे, ती, थी आदि शब्द आते हैं। Affirmative sentence syntax subject plus verb की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इसका सिंटैक्स सबसे छोटा होता है पास्ट Indefinite का, अफर्मेटिव सेंटेंस का। एग्जाम्पल नंबर वन, वह खाना खाता था। अब देखो यहाँ लास्ट में आया है ता था, तो ही एट फूड। तुम स्कूल गए, यहाँ लास्ट में देखो ये है, ये you went to school. मैंने एक पत्र लिखा, यहाँ लिखा है तो I wrote a letter. Negative sentence subject plus did plus not plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। यदि किसी सेंटेंस में डिड का प्रयोग होता है तो सेंटेंस में जो वर्ब आती है वो हमेशा फर्स्ट फॉर्म में ही आती है। ये आप ध्यान रखेंगे कि डिड वाले सेंटेंस में, डिड वाले सेंटेंस में जो वर्ब है वो फर्स्ट फॉर्म में आती है। एग्जाम्पल सिंटेक्स तो हाँ सिंटेक्स बोले subject plus did plus not plus verb की first form plus object. Example number one, लड़का झूठ नहीं बोला। The boy did not tell a lie. हमने एक फिल्म नहीं देखी। We did not watch a film. मैंने एक पत्र नहीं लिखा। I did not write a letter. अब सिंपल इंटरोगेटिव सेंटेंस पहचान इस प्रकार के हिंदी वाक्यों के प्रारंभ में क्या शब्द आता है। Syntax did plus subject plus verb की first form plus object plus question mark. Example number one, क्या मोहन ने एक कार चलाई? Did Mohan drive a car. क्या तुम हंसे? Did you laugh. क्या मैंने एक पत्र लिखा? Did I write a letter. Hard interrogative sentence पहचान इस प्रकार के हिंदी वाक्यों के बीच में प्रश्नवाचक शब्द आते हैं और ये प्रश्नवाचक शब्द जो हैं वो कौन, कहाँ, कैसे, किसने, किसको आदि होते हैं। प्रश्नवाचक शब्द के लिए अंग्रेजी में क्वेश्चन वर्ड बोलते हैं। Syntax question word की अंग्रेजी plus did plus subject plus verb की first form plus object plus question mark. Example, Ram बाजार क्यों गया? Why did Ram go to market. Number two, हमने एक पतंग कहाँ उड़ाई? Where did we fly a kite. मैंने एक पत्र कैसे लिखा? How did I wrote a letter. दोस्तों, इस प्रकार से आपका ये टॉपिक पूरा हुआ। और यदि आपको वीडियो में लिखे नोट्स आपको अपनी नोटबुक में नोट करना है तो वीडियो को बीच-बीच में पॉज करके आप ऐसा कर सकते हैं। और यदि इस वीडियो को से आपको कुछ ज्ञान मिला हो तो इस वीडियो के लिए आप लाइक करें और इस यूट्यूब चैनल के लिए आप सब्सक्राइब करें, जिससे कि हमारा हर नया आने वाला वीडियो आपके यूट्यूब के इनबॉक्स में पहुंच सके। Thank you.